नमस्कार साथियों मैं सुझी राजपोत आप आए बार फिर से स्वावित करता हूँ अपने यूटूब चैनल जिसका नाम है जिक्के जोस और देखें दोस्त हमने यहापे बहुत सारी वीडियो अपलोड कर रखिया यदि आपने वह नई देखिया है तो प्लीज एक बार जाके जरूर देखिये यदि आपको लगता है कि वह आपके लिए एक्जाम वरेंटिट काफी ज़्यादा है तो प्लीज जाया ज़्यादा ल इंडिया सेंसे ओफ इंडिया इसे मोलेंगे भारत की जन गननना बहरत की जन गनना भारत की जनगनना को लेकर क्या कुछन बंचुके आपके आपके एक्जाम में अब तक वो सारे चोटे से चोटे और बड़े से बड़े question को में आपे discuss करते भी चलेंगे आज का जो हमारा topic जिसका नाम क्या है Census of India अब यहाँ पर देखे दोस्त यहाँ पर बात करा भारत की जनगर्ना की एक चीज़े पताईए हम जनगर्ना में करते क्या है जनका मतलब क्या होता है वेक्ति और उसकी मतलब गणना उनकी counting करना मतलब लोगों की counting क्यों करते है तो एक चोटा सा example देता हूँ माल लेजिए आपके घर पे कोई wedding जैसा program है तो हम करते क्या है सबसे पहले हम members को count करते है कि कितने क्या मेहमान आ सकते है और उन मेहमानों को count करने के बाद हम क्या करते है उनके खाने पीने का उनके रहने सैने का एक इंतजाम करते है ताकि जो हम wedding करने वाले है उसमें कोई अर्चन ना आए वो अच्छी तरह से systematic तरीके से चल सकी तो ऐसे ही है कि आपका India है इंडिया के अंदर क्या वही बहुत सारे लोग रहते है तो हमें simple सी बात हमें पहले उनकी counting करनी होती है ताकि हम उनके लिए इंडिया में अच्छी तरह से रहने की खाने पीने की और jobs की मतलब भई रोजगार भी तो देना होगा ना उन सबी की व्यवस्ता अच्छी तरह से कर सके इसलिए हम उनकी क्या करते है जन्गन्ना यानि की census of census कराते है census of India यानि की भारत के जन्गन्ना कराते है जन्गन्ना कराते है जन्गन्ना होती है यह होती है दस साल में दस साल में कितनी होती है Census Commissioner कुन कराएगा? Census Commissioner कराएगा Census Commissioner Census Commissioner कराएगा कौन सा कराएगा? Census Commissioner एनकी इसे हम बोलते है जन्गर्णा आयुक्त जन्गर्णा आयुक्त जो आपकी दस साल में एक बार जन्गर्णा होती है ये कौन कराता है? जन्गर्णा आयुक्त कराता है बोलते हैं census commissioner बोलते हैं और जो यह census commissioner होता है यह किसके अंडर काम करता है यह करता है under of home ministry यानि कि ग्रह मंत्राले के अंदर यानि कि यह जो आपके जन करना भी होती है यह किसके अंडर होती है जन करना मंत्राले के अंडर होती है और इसे करता कोन है यह करता है जन करता है जन करता है अब यहां पर देखिए अब हम बात कर लेते हैं आपके first census के बारे में यानि कि जो इंडिया की पहली जन करना होई थी फर्स्ट census पहली जन करना की यह दिबात करें वो इती 1872 में 1872 में 1872 में होई थी और यह किसके टाइम पिरिड़ के दोरान होई थी यह हुई थी लोड मियो लोड मियो के टाइम पिरिड़ पे हुई थी और यह आपका पहला कुशन बनता जो एक्जाम में बहुत बार रेपीट हो चुका है कि भारत की जो पहले जन करना है वो किसके टाइम पिरिड़ पे हुई थी लोड मियो के टाइम पे 1872 में अब बात कर लेते हैं फ़र्स्ट डेकल, फ़र्स्ट डेकल सेंसर्स यानि के सेंब बोलेंगे पहली पहली दसकिये जन करना जो पहली दसकिये जन करना हुई थी यह हुई थी 1880 में 1881 में हुई थी और यह किसके टाइम प्रेड के दोरान हुई थी यहाँ पे टाइम प्रेड चल रहा था लोड रीपन का लोड रीपन यानि कि जो आपकी फ़र्स्ट दसकिये यानि कि पहली दसकिये जो जन करना हुई थी वो लोड रीपन के टाइम पे हुई थी और यह दोनों के दोनों आपके एक्जाम में बहुती जादा रिपीट हो च और जो हुई थी पहली दिसे के जंगन्ना उस पे टाइम प्रेट चला वा था लोड रिपन का अब बात कर लेते हैं किसकी जो अभी जंगन्ना आपकी चले हुई है जंगन्ना 2011 की यानि कि मैं बात करा हूँ सैंसस 2011 अगर मैं 2011 की बात करता हूँ दोस्त 2011 की जंगन्ना के वो कौन से नंबर के जंगन्ना हुई है तो यह हुई है पंदरवे नंबर की कौन से नंबर की हुई है पंदरवे नंबर की लेकिन अगर मैं बात करता हूँ 1947 के टैम प्रेट को लेके चले यानि कि सवतंतरता के बाद सवतंतरता के बाद यदि सैंसस को काउंट किया जाता जन्गर्णा को तो इसकी रेंकिंग रहती है सेवंथ और ये भी आपके एक्जामें बहुत बार रपीट हो चुका है कि सवतंतरता के बाद जो ये जन्गर्णा हुई है 2011 की ये कौन से नंबर की रही है ये रही है साथवे नंबर की और वैसे रेंकिंग कोई है जन्गर्णा रही है भारत की जन्गर्णा यानि की जो पॉपुलेशन रही है जन्षंख्या रही है वो कितनी रही है ये रही है एक सो है किस गरोड़ कितने रही है? 121 क्रोड की आबादी रही है, 2011 की जन्रणना के अकोडिंग. और 2011 में यह जो इसकी पोपुलेशन रही है, 121 क्रोड. इस 121 क्रोड पोपुलेशन के साथ, इंडिया की जो रैंकिंग है, पुरे वल्ड में, second ranking हो चुकी है. वल्ड में कौन सी ranking पे आता है? Second ranking पे. Second rank रहता है, population के according. तो first rank पे कौन सा रहता है? First rank पे रहता है चाइना. और ये भी आपका question आचुका है. जन संग्या के according, जो चाइना है, वो वल्ड में पहले number पे आता है, और इंडिया का कौन सा number रहता है? Second रहता है. इंडिया के अंदर total population कितनी है? 121 करोड. और देखो, यदि मैं वल्ड की ये बात कर रहा हूं, वल्ड की बात, तो वल्ड की total population का 17.5% कहां पे है? इंडिया में. ये जो मैंने बताई है 17.5% ये of the world है, of the world. मतलब पूरे विसव की, अगर मालब पूरे विसव में 100% है, पूरे विसव में 100% population है, तो उसका कितना परसेंट इंडिया में है? 17.5%, 17.5% रहेगी. अब बात कर लेते हैं, 2011 की जंगर्ना थी ये, अब आगे कब होगी? मैंने अभी आपको बताया है, कि जो जंगर्ना होती है, वो कितने साल बाद होती है? 10 साल बाद, after 10 years. अभी यहाँ पे देखो, 10 साल बाद, यानि कि 10 साल के बाद जो जंगर्ना होगी, ये कब होगी? 2021 मे ये, ये कि जो अभी आपका आने वाला है, 2021, यहाँ पे इसकी दोबारह से क्या होगी? जंगर्ना होगी, और 2021 में जो जंगर्ना होगी, ये कौन से नंबर की होगी? सोलवे नंबर की जंगर्ना होगी. ये भी इसका कोई डेटा आया नहीं है, लेकिन जैसे आएगा, वो भी आपको बताया जाएगा लेकिन एक चीज और बता देता हूँ 2020 में एक रिपोर्ट पेश की गई और यहां पे बताया गया वर्ल्डेस्ट यूथ कंट्री वर्ल्डेस्ट यूथ कंट्री यूथ कंट्री यहने कि विशव में जो सबसे ज़्यादा यूवा वाला देश है वो कौन सा बन चुका है इंडिया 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 के अंदर यूवाओ की जो जनसंख्या है वो सबसे ज़्यादा है और बताया जाता है यहां पे जो एक एवरेज एज निकाले गई थी एवरेज एज काउंट की गई तो मालूम चला कि इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा यूथ है और उनकी एज जो एवरेज एज निकाले गई वो 29 एर निकाले गई है मतलब 29-30 के आसपास क्या रहती है उनकी एज रहती है अब इसके लावा ओर डिसकस करते हैं किसके बारे में 2011 की population के बारे में 2011 की जो जन्गना हुई थी जो census हुआ था 2011 का तो यहां से question क्या बन चुक है आपके एक बार वो देख लिजे question बन चुका आपका कि 2011 की जन्गना हुई थी यहां पे census commissioner कूँ था census commissioner census commissioner था उसका नाम है C. Chandramoli C. Chandramoli और बोट बार रिपीट हो चुका यह C. Chandramoli C. Chandramoli यह कोन है? 2011 की जन्गना के जन्गना आयुक्त है C. Chandramoli और इस बार जो यह 2011 में जन्गना हुई थी यहां पे logo क्या था? logo से भी आपका कुशन आएगा कि logo क्या था? logo था a lady a lady teacher a lady teacher with lamp with laptop with laptop a lady teacher with laptop आप इसे इंदे में बोल सकते हो कि हाथ में laptop लिये हुए सिक्सी का हाथ में laptop हाथ में laptop लिये हुए लिये हुए लिये हुए सिक्सी का यह इस बार का क्या था? logo था अब इसके अलावा बात कर लेते हैं यहां पे slogan 2011 की जन्गना हुई थी यहां पे slogan क्या था? स्लोगन की बात कराओं नारा नारा क्या था? 2011 की जन्गना का 2011 की जन्गना का जो नारा था? वो था आवर सेंसस आवर सेंसस आवर फ्यूचर आवर फ्यूचर यानि कि हिंदी में बोलेंगे हमारी जन्गना हमारा भुष्य है यह इस बार का क्या था? नारा था 2011 की जो जन्गना हुई थी अब इसके साथ में और डेटा देखते है 2011 की जन्गना को लेकर आपके कैसे क्या question बन चुके है अब यह आपर देखिए एक current भी बता देता हमाबको यहाँ पर जो नैशनल सेंसस पोलीसी थी जिसे में बोलते है राष्टी जन्गना नीती राष्टीय जन्गना नीती अगर मैं राष्ट्य जन्गना नीती की बात करता हूँ कोईसी? 2000 तो इसके according इसके according इसने एक target रखा था 가장 population देखते वह target रखा था कि ये 2045 तक 2045 जो जन्गना है उसे क्या कर देगी? सिथर कर देगी क्या कर देगी? सिथर यानि कि जन्गना में क्या लेके आएगी? ये सिथर था लेके आएगी लेकिन अभी recently इन्हें ने क्या कर दिया है इस target को बढ़ा लिया है इन्होंने बोला कि हम target 2045 तक नहीं कर सकते लेकिन कब तक करेंगे 2070 तक यानि कि इन्होंने किया क्या है जो इन्होंने target रखा था कि जन्गना सिथर्ता लाने के लिए तो इन्होंने यह जो target है यह कब तक रख दिया अब 2070 तक यानि कि इन्होंने अपना target बढ़ा लिया है अब इसके लावब बात कर लेते हैं population की population अगर मैं बात करता हूँ state को लेकर किसको लेकर बात करता हूँ state जिसे हम बोलते हैं राज्य है तो यदि मैं state की बात करता हूँ तो maximum population कहां की है और minimum population कहां की है मतलग किस state की है ज्यादा से ज्यादा और यह क्या है कम सबसे ज्यादा जो population रहती है वो कहां की है UP की UP के बाद किसकी रहती है महराष्टरा की महराष्टर के बाद किसकी रहती है बिहार की, यह इनकी population है सबसे ज़्यादा इंडिया में population की state के UP, UP के बाद महराष्टा, महराष्टा के बाद बिहार की, और यदि मैं UP UP की बात करता हूँ, UP UP के अंदर जो population है वो 20 करोड के आसपास है, कितनी है 20 करोड के आसपास, लगबग 20 करोड, और minimum population की state की है, वो रहेगी सिक्किम की वो रहेगी सिक्किम और सिक्किम के बाद किसकी रहेगी मिजोरम, सिक्किम के बाद रहेगी मिजोरम, और सिक्किम की जो population है, वो 6 लाग है कितनी है, 6 लेक 6 लेक रहती है, अब आगे आगे देख लिए जो बात कर लेते है यूटी यूनियन टेरिटरी के अंदर साशित परदेश की सबसे ज्यादा जन संख्या कहां की है और सबसे कम कहां की है सबसे ज्यादा जो जन संख्या रहती है वो रहती है डेली की वो किसकी रहती है डेली और सबसे कम किसकी रहती है लक देप किश के लग से दीबिकि सबसे कम पोपुलेशन हDrThe लग सेधीब ये बात रहा हूं यूटी यानिकी यूनिन टेरेट्रीश केंदर साथी केंदर सासित परदेश की narik10 यानिक यूद इकेंदरसासित परदेश अब बात कर लेते हैं देंसेटी ओप्ऊलेशन की density of population density of population 番 olacak जन्संया घंतव जन्संया घंतव अगर मैं जन्संख्या घंतव की बात करता हूं दोस्त density of population की देखर density of population से मतलब क्या है यहाँ पर हम count करते है computation वो कैसे यहाँ पर हम देखते है number of people number of people number of people living living in one kilometer square area मतलब एक किलो मेटर के अंदर माली जए यह कोई area है एक किलो मेटर हो गया इस तरफ एक किलो मेटर और एक किलो मेटर हो गया उपर की तरफ इसके अंदर number of people कि संख्या यानि कि व्यक्तियों की संख्या हम काउंट करते है और उसी को क्या बोलते है जन संख्या गंतो बोलते है मतलब एक किलो मेटर चेतर में रहने वाले लोगों की संख्या एक किलो मेटर चेतर में रहने वाले लोगों की संख्या अब देखिए यहां density of population की बात करता हूँ तो इंडिया की जो average रहती है इंडिया की जो average population रहती है density population रहती है वो रहती है 382 per kilometer square 382 per kilometer square अब बात कर लेते क्या density of density of population maximum और minimum density of population बात करते हैं किसकी maximum कौणसी state की है और minimum कि state की है यदि maximum की बात करे तो वो आपका रहेगा बिहार बिहार के बाद रहेगा पेस्मभंगाद और यदि कम की बात करे तो रहेगा अरुनाचल परदेश अरुनाचल परदेश और इसके बाद में रहेगा मिजोरम कौन सा रहेगा मिजोरम यदि मैं बिहार की बात करता हूँ बिहार की जो population है यानि की जैसे क्या गंतों है वो है 1106 वरक किलोमेटर और यदि मैं अरुनाचल परदेश की बात करता हूँ यहाँ पर रहती है 17-18 वरक किलोमेटर मतलब एक वरक किलोमेटर के अंदर आपको 17-18 व्यक्ति ही देखने को मिलेंगे मिजोरम के अंदर पढ़ता है 52 कितना पढ़ता है 52 यह था state को लेकर अब बात कर लेते हैं किसको लेकर यूटी को लेकर जिसे हम बोलते हैं यूणियन टेरिटरी यूटी को लेकर बात कर लेते हैं यूणियन टेरिटरी यदि मैं यूटी की बात करता हूँ तो maximum density घंता हो कहा का है और कम कहा का है यहाँ पर देखो यदि मैं यूटी की बात करता हूँ यहाँ पर जो maximum density रहती है वो के state की रहती है maximum रहती है देली की देली के अंदर सबसे ज़्यादा जनसंख्या घंता हो है और कम कहा का है अंडेमान निकोबार कम कहा का है अंडेमान निकोबार अब इसके साथ में एक चीद और डिसकेस कर लेते हैं मतलब यहाँ पर लिंगानुपात की बात कर रहा हूं है मतलब यहाँ पर हम काउंट करते है एक हजार लड़कों पर कितनी लड़किया है अब यहाँ पर देखो सबसे पहले बात कर लेते हैं किसकी state की राज्य की कि सबसे ज़्यादा sex ratio कहाँ पर है और सबसे कम कहाँ पर है सबसे ज़्यादा जो sex ratio है वो कहाँ पर है केरला में कहाँ पर है केरला में और यहाँ का जो sex ratio है वो रहेगा एक हजार चुरासी लड़किया कितने लड़कों पर एक हजार लड़कों पर अब इसके अलावा देख लेते हैं कम कहां का है कम पड़ता है हमारे हरियाना का कम कहां का रहता है हमारे हरियाना का यहां का जो sex ratio रहता है वो रहता है 809 से कितने पर 1000 लड़कों पर अब इसके अलावा देखें यहां पर अब बात कर लेता हूं किसकी UT की जिसे में बोलते है Union Territory Maximum कहां का रहेगा और Minimum कहां का रहेगा अगर मैं Maximum के बात करता हूँ जो Sex Race वो रहता है वो रहता है Poodoo Cherry वो कहां का रहता है Poodoo Cherry का रहता है और Minimum कहां का रहता है Daman and Viv का Daman and Viv Daman and Viv का रहता है ये और इसी के साथ में हमारा जो topic हाज का जिसका नाम है census of India ये complete होता है भारत की जन्गन्ना लेकिन एक्जाम में क्या क्या कुछ से ना आ चुके वो बता देता हूँ जो जन्गन्ना वो कितने साल में एक बार होती है दस साल में होती है और ये कराता कौन है ये कराता है मंतराला के अंदर जो पहली जन्गन्ना हुई थी वो इसी अथा 872 में और इस टे सक ये पूँस ताई जन्गन्ना तो ये वह इती 1880 में और यहाँ पर जो ताइंप्रेड चलावा था वो लोड रिपन का चलावा था 2011 की बात करें जो जन्गना हुई थी पंदरवेज करोड और 21 क्रोड पोपुलेशन के साथ ये वर्ल्ड में सेकंड रंकिंग पर रहा था इंडिया पहले पर कौन रहा चाहिना और ये पूरे वर्ल्ड की पोपुलेशन का 17.5% इंडिया में है दो जार 21 की बात करें तो ये सोल भी जन गरना होगी और या भी जो रिसेंटली डा जन गरना की बात करें तो यहां पे मैंने कुछ लिखा कि यहां पे जो जन गरना आयुक थे वे थे सी चंद्रमोली और इस बार का जो लोगो था वो था ए लेडी टीचर विद्धा लैप्टोप मतलब हाथ में लैप्टोप लिए वे एक सिक्सी का दिखाई गई थी और जो भारत की जन गरना है उसे सिथर करेंगे कब तक 2045 तक लेकिन इन्होंने यह टार्गेट बढ़ागे कर जिया गया है 2070 तक पोपुलेशन की बात करें तो मैक्सिमम पोपुलेशन की स्टेट की है यूपी की मीनिमम है सिक्किम की यदि यूटी की बात करें तो किसकी रहेगी देली और कम की बात करें तो किसकी रहेगी लकसट द्वीप की और यह दि मैं बात करता हूं density of population जैन संकया गंतों की इसमें हम करते क्या है किलो मेटर एरिये के अंदर हम काउंट करते है वेक्ट्यों की संक्या कि वो कितनी होगी उसी क्यों क्या बहुते है जैन संक्या गंत की फिर हमने लाक्स्ट में देखा था待 सेक्स रेशों इस में करते क्या है pool कांट करते है क्टिने लडकिया है तो maximum की अ केरला में और में पहाँ पे है अर योटी की बत करें तो maximum कहां काद है फुट्वरी और मीनेम के रहेगी देमन ेम द्व प्रप्राट